studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम सब जानते हैं कि बचपन से एक चीज हमेशा से कॉमन रही है, वो है देश के अंदर करप्शन, और इससे हर कोई परेशान है। मतलब कि चाहे ट्रैफिक सिग्नल का चालान भरना हो या फिर अगर आपको ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हो या फिर कोई भी सरकारी काम हो, हर जगह आपको करप्शन देखने को मिलता है और इसको हटाना अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है। कैसे किया जाए, क्या सोल्यूशन होगा? हाँ, ये एक चीज़ है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, मतलब जहां पर आप चीज़ें डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, वेबसाइट के माध्यम से कर सकते हैं, उसमें काफ़ी हद तक करप्शन खत्म हुआ है। लेकिन अभी भी बड़े स्तर पर अगर आप देखोगे तो करप्शन आपको देखने को मिलेगा। अब इसको खत्म करने के लिए, इसको रिड्यूस करने के लिए Uttar Pradesh सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है और उनका ये कहना है कि इससे काफ़ी हद तक ट्रांसपेरेंसी सिस्टम के अंदर आ सकती है। या आप खबर देख सकते हो, more than 13 lakh UP government employees में lose salaries over this order. तो एक ऑर्डर पास किया गया UP government के द्वारा और उसी को हम समझेंगे कि एग्जैक्टली ये है क्या, यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हैं और भारत का करप्शन के अंडर में जो इंडेक्स जारी होता है तो उसमें भारत की रैंकिंग क्या है, पाकिस्तान का क्या है, चाइना का क्या है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको ये बता दूं कि 31 ऑफ अगस्त से studyiq का एक बहुत ही स्पेशल Batch लॉन्च हो रहा है जिसका नाम है Rankers Batch। सबसे खास बात इसके अंदर यह है कि इसमें ये Batch स्टार्ट होने के बाद हर हफ्ते यहाँ पर एक टेस्ट कराया जाएगा जिसमें जो भी टॉप रैंक आएगा जिसका, उसको कैश रिवॉर्ड मिलेगा। तो यहाँ पर 37 टेस्ट होंगे टोटल, हर हफ्ते एक टेस्ट होगा जिसमें आप इसका फायदा उठा सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जैसे ही Batch आप लेते हो यहाँ पर सिलेक्शन बॉक्स भेजा जाता है जिसमें 18 UPSC के बुक्स और बहुत सारी चीज़ें हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज़ करना है ये कोड ANKITLIVE ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, Uttar Pradesh सरकार ने एक ऑर्डर जारी किया है और उसमें यह कहा है कि जितने भी government employees हैं उनको अपना मूवेबल और इमूवेबल एसेट, मतलब जितना भी एसेट है उनके पास, जितनी भी संपत्ति है, वेल्थ है, वो सब कुछ एक गवर्नमेंट वेबसाइट पर, गवर्नमेंट पोर्टल जिसका नाम है मानव संपदा, वहां पर उनको डिक्लेयर करना पड़ेगा बाय 31 ऑफ अगस्त। और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो यहां पर उनकी सैलरीज जा सकती है, साथ ही साथ आगे चलकर उनका जो प्रमोशन है वो भी रुक सकता है। खैर, यहां पर सबसे पहला क्वेश्चन आपके मन में यह आएगा कि आखिरकार ये ऑर्डर कब आया, क्योंकि हो सकता है कि कई लोग इसके बारे में सुने हो, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले पिछले साल अगस्त के महीने में ये ऑर्डर पास किया गया था और यहाँ पर डेडलाइन दिया गया था कि 31 ऑफ दिसंबर तक आपको ये फॉलो करना होगा। लेकिन यहाँ पर हुआ क्या कि लोग कंप्लाई नहीं कर रहे थे, जो एम्प्लॉयज़ हैं, government employees हैं, वो अपनी संपत्ति को, एसेट्स को डिक्लेयर नहीं कर रहे थे वेबसाइट पे, जिसकी वजह से बार-बार इस ऑर्डर को एक्सटेंड करना पड़ा मल्टीपल टाइम्स। आप देख सकते हो थर्टीएथ ऑफ जून किया गया, फिर थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई किया गया, लेकिन अब सरकार का ये कहना है कि यहाँ पर final deadline thirty first of August दे दी गई है। और ये ऑर्डर बेसिकली जो चीफ सेक्रेटरी हैं यूपी के, उन्होंने जितने भी additional chief secretaries, principal secretaries, secretaries as all level departments, उन सभी को ये भेज दिया है। और मैं आपको बता दूं, सरकार का ये कहना है कि अगर यहां पर कोई ऑर्डर फॉलो नहीं करेगा तो जो 1999 का रूल है UP government servant discipline and appeal rules, उसके तहत हम एक्शन लेंगे और उनकी सैलरीज कट हो जाएगी और उनका प्रमोशन भी नहीं हो पाएगा। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि यहां पर किसी को अलग नहीं रखा गया, कोई एक्सेप्शन नहीं है। हर एक एम्प्लॉय को, हर एक government एम्प्लॉय, मतलब Uttar Pradesh के अंडर में, सरकार के अंडर में जितने भी government employees आते हैं, उन सबको अपना मूवेबल एंड इमूवेबल प्रॉपर्टीज जो है वो डिक्लेयर करना ही पड़ेगा। खैर, यहाँ पर क्वेश्चन ये भी है कि Uttar Pradesh में टोटल कितने government employees हैं, तो मैं बता दूं कि अभी प्रेजेंट में सत्रह लाख eighty eight thousand four twenty nine government employees हैं, जिसमें से बताया जा रहा है कि 26% एम्प्लॉयज़ ने ही अभी तक जो डिक्लेरेशन है, जो asset declaration है वो फुलफिल किया है। इसका मतलब ये हुआ करीब करीब 13 लाख से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ उनका एसेट अभी भी डिक्लोज, डिस्क्लोज नहीं हुआ है और इसीलिए उनके ऊपर यहाँ पर खतरा मंडरा रहा है कि अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो उनकी सैलरीज नहीं मिल पाएगी। इनफैक्ट जो अगस्त महीने की सैलरी है बताया जा रहा है वो भी उनका रोक दिया जाएगा। इनफैक्ट आप देख सकते हो सरकार ने यह कहा है कि while the deadline has been extended many times in the past, the latest directive comes as an ultimatum. मतलब ये आखिरी अल्टीमेटम सरकार दे रही है और अगर आप इसको फेल करते हो तो आपके ऊपर डायरेक्ट एक्शन लिया जाएगा। तो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त ये आपको ध्यान में रखना है। अब क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर रीजन क्या दिया जा रहा है, ये कदम सरकार क्यों ली है। देखो, स्टेट गवर्नमेंट का ये कहना है, उन्होंने जस्टिफाई किया है कि इसकी वजह से जो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी है वो बढ़ सकेगी। This measure aims to enhance transparency and accountability within the government. मतलब कि एक बार एम्प्लॉय ने अपना संपत्ति डिक्लेयर कर दिया और आगे चलकर मान लो वो करप्शन करता है, बहुत ज्यादा संपत्ति एकत्रित कर देता है, तो यहां पर वो पकड़ में आ जाएगा कि आपने तो इतना डिक्लेयर किया था, अचानक से इतनी संपत्ति कैसी हो गई। जो भी है यहां पर चीजों को फॉलो किया जा सकता है। तो ये एक आप कह सकते हैं कि तरीका सरकार अपना रही है ताकि सरकारी कामों में जो करप्शन है उसको रिड्यूस किया जा सके। यहां पर जो मिनिस्टर हैं दानिश आजाद अंसारी, उन्होंने कहा कि we have a zero tolerance policy towards corruption under the leadership of chief minister yogi adityanath and prime minister Narendra Modi ji. खैर, यहां पर अब क्वेश्चन ये है कि ऑपोजिशन इन सारी चीजों को लेकर क्या कह रही है। देखो, ऑपोजिशन ने काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया है इस मूव को। मतलब बेसिकली ऑपोजिशन ये कह रहा है कि आप डेडलाइन तो लेकर आए हो, लेकिन बार बार आप उसको एक्सटेंड क्यों कर रहे हैं? मतलब कहीं ना कहीं जो राज्य सरकार है वो इसको इंप्लीमेंट करने में फेल हो गई है। यहाँ पर ये डेडलाइन आपको तो 2017 में लाना चाहिए था जब नई नई सरकार बनी थी बीजेपी की वहां पर, लेकिन कहीं ना कहीं yogi adityanath जी बैकफुट पर हैं और इसीलिए वो इस तरह के कदम ले रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो समाजवादी पार्टी के स्पोक्स पर्सन है उनका कहना है कि सरकार ये चीज रियलाइज कर चुकी है कि जितने भी एम्प्लॉयज हैं यूपी के अंदर वो करप्ट हैं एंड इसी की वजह से यहां पर जो इंप्लीमेंटेशन है वो इस ऑर्डर का नहीं हो पा रहा है। तो ये पूरा मामला है। अब क्वेश्चन ये है कि करप्शन को लेकर भारत में क्या स्थिति है। अगर हम वर्ल्ड वाइड देखें तो भारत की स्थिति कहां पर है, मैं आपको बता दूं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट जारी की गई थी अभी इसी साल और उसके अंदर यह बताया गया कि भारत का रैंक 180 कंट्रीज में 93 देखने को मिलेगा इन करप्शन परसेप्शंस इंडेक्स। यहां पर आप देख सकते हो कि टोटल 180 कंट्रीज का काउंट किया जाता है, जिसमें यह चेक किया जाता है कि पब्लिक सेक्टर करप्शन कितना है, मतलब लोगों को क्या लगता है कि उनके देश में कितना करप्शन है, ज़्यादा है कम है। तो बेसिकली यहाँ पर 0 टू 100 स्केल पर मापा जाता है। 0 है मतलब हाईली करप्ट वो कंट्री है, और अगर 100 है तो मतलब एकदम क्लीन कंट्री है, वहां पर बिल्कुल भी करप्शन नहीं है। तो 2023 में मैं आपको बता दूं भारत का जो ओवरऑल स्कोर था 100 में से वो था 39, और 2022 में एक्चुअली हमारा स्कोर बेटर था, 40 के आसपास था, लगभग उतना ही कह सकते हैं। लेकिन स्टिल 2022 में हमारा जो रैंक था वो था 85, लेकिन ये रैंक गिरकर अभी हो गया 90, जैसा कि आप यहाँ 93 हो गया इनफैक्ट। ये आप अगेन देख पाओगे एक्चुअली 2014 के पहले यहाँ पर हमारा स्कोर काफ़ी कम हुआ करता था, 36, 36, लेकिन उसके बाद से यहाँ पर स्कोर बेटर हुआ 38, फिर उसके बाद 40 और उसके बाद 41 भी गया 2018-19 में, लेकिन उसके बाद से यहाँ पर थोड़ी सी गिरावट हुई है और ये अब 39 स्कोर है। मतलब 180 कंट्रीज में भारत 93rd पोजीशन पर आता है ग्लोबल मतलब करप्शन परसेप्शन के मामले में। जहां तक हमारे पड़ोसी देश का सवाल है, देखिए पाकिस्तान का नंबर 133 है, श्रीलंका 115 है। देखिए यहां पर चाइना का स्पेशल मेंशन मैं आपको करना चाहूंगा। चाइना का रैंक एक्चुअली थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है और ये इस समय 76 नंबर पर है। अब कारण यहां पर यह बताया जा रहा है कि पिछले 10 वर्षों में चाइनीज गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा एक्शन लिया है अपने एम्प्लॉयज के ऊपर। और आप सोच के देखिए 3.7 मिलियन पब्लिक ऑफिशियल्स के ऊपर क्रैकडाउन किया गया, मतलब 37 लाख जो एम्प्लॉयज हैं उनके ऊपर सरकार ने एक्शन लिया है, उनको अरेस्ट किया है, ठीक है, उनको हटाया है, इस तरह के एक्शंस लिए गए हैं। लेकिन यहाँ पर रिपोर्ट में यह भी बोला गया था कि देखिए इस तरह का एक्शन लेना ये कोई अल्टीमेट सोल्यूशन नहीं होता है, लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं होता है। लॉन्ग टर्म सोल्यूशन यही है कि आपको जो इंस्टीट्यूशंस इंस्टीट्यूशनल चेक्स हैं, मतलब जिस डिपार्टमेंट में मिनिस्ट्रीज में कोई काम कर रहा है तो उसी में ही प्रॉपर चेक होना चाहिए कि वो करप्शन करे ही ना। अगर हम ऐसा करेंगे कि करप्शन होने देंगे और बाद में उसको पनिश करेंगे तो ये कोई सोल्यूशन नहीं होता है, ये इसी तरह से चीज़ें चलती रहेंगी। एंड स्पेशली भारत में भी आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें चेक की आवश्यकता है और यूपी सरकार का मानना है कि ये जो कदम है वो काफ़ी हद तक जो करप्शन है उसको रोक पाएगा। तो अब देखना होगा यहाँ पर होता क्या है, लेकिन आपका क्या सोचना है इसको लेकर, क्या इसको पूरे देश में इंप्लीमेंट करना चाहिए, क्या चीज़ें हैं, मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इकोनॉमी से रिलेटेड, क्या बता सकते हो commercial banks are called creators of money, why? इसका रीजन आपको बताना है चार ऑप्शन में से। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, स्पेशली हमारा जो रैंकर्स बैच है दोस्तों स्टार्ट हो रहा है 31 ऑफ अगस्त से, हर वीक यहाँ पर एक टेस्ट होगा जिसमें टॉप रैंक आने वाले को ग्यारह हजार रुपये का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। और ऐसा नहीं है कि आपको एक बार मिल गया कैश रिवॉर्ड तो आप दूसरी बार नहीं ले सकते, जितनी बार आप टॉप रैंक लाओगे हर एक टेस्ट में आपको वो रिवॉर्ड मिलेगा। तो एक बहुत बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बेसिकली एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट आपके अंदर आएगा जिसके माध्यम से आप ये तैयारी कर पाएंगे। सो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।